देखिए, मेहनत तो ज़रूर से करनी है, लेकिन मेहनत करने के बाद भी अगर आपको लाइफ में रिजल्ट ना मिले ना, तो आपको ज़रूर से ये यंत्र बनाना चाहिए, पूरे विश्वास के साथ बनाना चाहिए। देखिए कैसे आएगा आपके जीवन में परिवर्तन। नमस्ते, मैं indu ahuja आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे इस चैनल induuji ke remedies में। सबसे पहले तो आप सभी का तहे दिल से बहुत ज़्यादा शुक्रिया, इतना ज़्यादा प्यार और विश्वास मुझ पे करने के लिए। बहुत बहुत थैंक यू, जितना थैंक यू करूँ उतना कम है। आज मैं इस एपिसोड में आपको बहुत ही खास दो यंत्र बताने जा रही हूँ। बहुत ही खास इंपॉर्टेंट है ये यंत्र ये, क्योंकि ये आपकी किस्मत बदल सकते हैं। हाँ जी, अगर आपको इनकम बिल्कुल भी अच्छी नहीं आ रही, पैसे आते हैं लेकिन वो बिल्कुल भी टिकते नहीं हैं, बिजनेस आपका चाहे वो ऑनलाइन हो या आपका कोई भी व्यापार हो, वो बिल्कुल भी चल नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा दिक्कतें हैं, अनवांटेड एक्सपेंसेस आपके होते चले जा रहे हैं, तो ऐसे कौन से खास यंत्र है जो आपके जीवन में परिवर्तन लेके आएंगे, आज मैं आपको वो बताने जा रही हूँ। जो यंत्रज हैं, आप कोई भी फ्राइडे वाले दिन इनको बना सकते हैं। कोशिश करें कि सनसेट जब हो रहा हो उस वक्त अगर आप बनाते हैं शाम के छः और सात के बीच में तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा। अगर आप वर्किंग है कोई बात नहीं, घर आने के बाद आप रात को भी इसको तैयार कर सकते हैं। कोशिश करें कि इसको पूजा स्थान में बैठ के, वहीं पे बैठ के आप बनाएं। नहीं बना सकते तो कहीं पे भी एक पवित्र जगह यानी कि साफ एक जगह पे आप बैठ जाइए, वहां पे बैठ के आपने इसको तैयार करना है। इसको तैयार करने के लिए आपने चाहिए व्हाइट कलर का ब्लैंक पेपर, कोई भी कलर का नहीं होना चाहिए, लाइंस उस पर बनी हुई नहीं होनी चाहिए। और आपने यहाँ पे इस्तेमाल करनी है रेड कलर की पेन या रेड कलर का मार्कर। ओके, तो आपने क्या करना है, उस पेपर पे आपने रेड कलर से ही वो पूरा आपने बना देना। ये आपको मैं अभी स्क्रीन पे दिखाने जा रही हूँ कि किस तरीके से आपने ये तैयार करना है। दोनों यंत्र अभी आपको मैं बताऊंगी, तो चलिए देखते हैं।
तो सबसे पहले हम लेंगे ब्लैंक वाइट पेपर। आप चाहें तो एक ही पेज पे दोनों यंत्र बना सकते हैं। ये जो पहला वाला हम यंत्र बना रहे हैं ये इनकम को बढ़ाने के लिए है और इसको आप कितनी भी साइज़ का बना सकते हैं। इस प्रकार से बॉक्स बनाने के बाद आपने हॉरिजॉन्टल थ्री लाइंस बनानी है एंड वर्टिकल आपने थ्री लाइंस बनानी है। टोटल फोर बाय फोर के इस तरह के आपका ये बॉक्स बनके तैयार हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लिखेंगे सिक्स, उसके बाद लिखना है sixty seven, five, six, seven, three, sixty four, sixty six, sixty six दोबारा से, sixty one, six, three, four, zero, sixty two and last में सिक्सटी फाइव। इस तरह से आपने लिख के इसको तैयार करना है। अब हम ये बनाने जा रहे हैं सबसे मेन मंत्र, इसको कहा जाता है कुबेर यंत्र। ये बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली और पावरफुल यंत्र होता है। ये दोनों यंत्र को जैसे कि मैंने कहा कि आप एक साथ भी रख सकते हैं, एक कागज़ में भी बना सकते हैं और कितने भी साइज़ का बना सकते हैं। इस प्रकार से दो वर्टिकल लाइन, दो horizontal line, total three by three का ये बॉक्स बन जाएगा। Twenty seven, twenty, twenty five, second line में आप लिखेंगे twenty two, twenty four, twenty six, third line में आप लिखेंगे ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी एट एंड आप लिखेंगे ट्वेंटी वन। इस प्रकार से कुबेर यंत्र आपने तैयार करना है।
अब ये जब दो यंत्र आपके तैयार हो जाएं, इसके बाद आपने क्या करना है, इसको अगरबत्ती आपने दिखानी है। अगरबत्ती नहीं तो आप गूगल धूप भी दिखा सकते हैं या दिया जला सकते हैं। अगर ये पॉसिबल नहीं है तो केवल आप इनको हाथ में होल्ड करें और अपना अफर्मेशन आप बोल दीजिए पॉजिटिव वे में कि अब मुझे पैसे की बरकत होती चली जा रही, ये मेरे लिए लकी यंत्र है। ऐसा बोलने के बाद अब इसमें आपको मैं जो तीन तरीके बताऊंगी, इन तीनों तरीके से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला तरीका ये है कि दोनों यंत्र को आप चाहें तो लैमिनेट करके अपने वॉलेट में हमेशा कैरी कर सकते हैं, ऐसे आप दो तीन भी बना सकते हैं। सेकंड ऑप्शन ये होगा कि आप इसको बना के तिजोरी में भी रख सकते हैं। तिजोरी में या ड्रॉर में जब आप इसको रखेंगे तो आप क्या कर सकते हैं, या तो एक इसको डब्बी में रख दें कोई भी, या तो देखिए साइड्स जो होते हैं ना ड्रॉर के, या जो आपकी तिजोरी के जो साइड्स होते हैं वहां पे सेलो टेप से आप इसको चिपका देंगे, ठीक है। और जो तीसरा तरीका है वो तीसरा तरीका ये है कि आप इन दोनों को बिना लैमिनेट किए हुए आपके घर के ही कोई गमले में जिसमें अच्छे खासे फूल आते हो या अच्छा खासा जो पौधा है वो उग रहा हो, उसके अंदर आप इसको डाल सकते हैं, या घर के बाहर जाके पीपल के पेड़ के नीचे इसको मिट्टी में दबा के आ सकते हैं। लेकिन अगर आपको ऐसा करना है तो वो 24 घंटे के बाद कीजिएगा। दोनों वे में ये काम करेगा, आप चाहे रखें चाहे इसको पेड़ के नीचे दबाएं, दोनों वे में वो उतना ही रिजल्ट आपको ये अच्छे से देगा। बस इसको आपने विश्वास के साथ करना है। जैसी आपके जीवन में परिवर्तन आए मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, मुझे बहुत ज्यादा खुशी होगी। देखिए मेहनत तो जरूर से करनी है, लेकिन मेहनत करने के बाद भी अगर आपको लाइफ में रिजल्ट ना मिले ना, तो आपको जरूर से ये यंत्र बनाना चाहिए, पूरे विश्वास के साथ बनाना चाहिए। देखिए कैसे आएगा आपके जीवन में परिवर्तन। तो चलिए आप अपना पूरा पूरा ध्यान रखिएगा, ईश्वर करे कि आपकी हर इच्छा पूरी हो। हम मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक आप अपना पूरा ध्यान रखिएगा। मस्त रहें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। नमस्कार।